Hi guys, welcome back to Empty Canvas. This is Shivangi Sarda and I am sending you so much love to you, क्योंकि आप लोगों ने मेरे चैनल को बहुत सारा प्यार दिया। Thank you so much और ऐसे ही प्यार देते रहिए। मैं चाहती हूँ कि मैं जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर्स पूरे कर सकूँ और आप अगर मुझे यूँ ही प्यार देते रहेंगे तो ये ज़रूर हो जाएगा। एंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, बेल बटन को दबा दीजिए। एंड अगर आप मेरे रिटर्निंग विजिटर हो तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तो बेसिकली आज का जो वीडियो है आपको थंबनेल से पता चल गया होगा, वो एक interaction वीडियो है, क्वेश्चन आंसर सेशन। सो मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो बनाते हैं जहां मैं आपके क्वेश्चंस को आंसर करती हूँ। और मुझे लिटरली बहुत सारे फ़नी क्वेश्चंस आए जो कि मुझे बहुत मज़ा आया पढ़ के। और मैंने काफ़ी को इनबॉक्स में मैसेज भी किया है क्योंकि we can't take so many questions on the video. So मैंने सोचा कि मैं बस कॉमन 7 क्वेश्चंस जो कि होंगे, रिपीट हो रहे होंगे, मैं उन्हीं का आंसर करूँगी इस वीडियो में। So without any further delay, let's get started. So the first question that was asked to me was by Meghna Sharma. First of all, Meghna, thank you so much for your question. और उनका ये सवाल था कि tell us about your inspiration and your favorite YouTuber, जो कि बहुत ही commonly asked question था। So inspiration as in मेरा कोई बचपन से inspiration तो नहीं रहा है, क्योंकि I don't believe myself putting in a box और एक ही इंसान को constantly follow करना। Like I don't believe in the concept of role model और समथिंग, क्योंकि मुझे ऐसा कोई मिला ही नहीं जिसको मैं एक रोल मॉडल मान सकूँ, मुझे ऐसा नहीं लगता। बट मैं अपने आप को इंस्पिरेशन से दूर नहीं रखती। I believe हर कोई कहीं भी किसी भी टाइम पे आपको इंस्पायर कर सकता है। तो बस मैं बस ऑब्ज़र्व करती हूँ और बस इसी तरह I think I don't have a particular inspiration but everything in particular. So I hope I did justice to your first question. And आपका सेकंड क्वेश्चन था कि who is my favourite you. So जब स्टार्ट में मैं वीडियोस देखना शुरू किया था मैंने, तो मैं Prajakta Koli, everybody knows mostlysane, उनकी वीडियोस देखती थी। फिर भुवन बाम के थोड़े बहुत देखती थी, but I really love that person. Third, मैं अभी अगर अपना रिसेंट जिनका मैं रेगुलर देखती हूँ या इंटरेस्टिंग लगता है मुझे, तो उसमें बहुत सारे नाम हैं, but I would say jyotiisethii, जो मुझे बहुत पसंद आता है क्योंकि वो बहुत candid रखते हैं अपने वो बहुत candid रखते हैं अपने वीडियोस को और बहुत ही मिनिमल वे में अपने वीडियोस को शूट करती है, व्लॉग्स बनाती है। I really love it. So this three I would say जिनको मैं रियली इंजॉय करती हूँ। So let me know in the comment section कि क्या मैंने आपके आंसर को अच्छे से जस्टिस किया या नहीं। So moving on to the second question. If you ever get a chance where God will give you the power to heal something in the world, what would you heal? Only one thing. Very, very unique and interesting question. First of all, this question is from Aparna Kaur. Thank you so much, Aparna, for your question. Now coming back to your question कि अगर ऐसी कौन सी चीज़ है जो भगवान मुझे कहे कि एक ही चीज़ तुम हील कर सकते हो तो मैं हील करूँ।
मैंने काफ़ी सोचा एक्चुअली <laughs> क्योंकि ऐसी बहुत सारी चीज़ है कि जिसे हम हील करना चाहते हैं, लेकिन अगर मुझे लगता है कि हर चीज़ के पीछे जो एक चीज़ है वो है लस्ट, लालच, तो अगर मैं इस लालच को हील कर सकूँ तो मुझे लगता है कि सारे प्रॉब्लम्स जो दुनिया में है ना वो थोड़ी बहुत I think mostly ख़त्म हो जाएगी। तो अगर मुझे एक चांस मिलता है भगवान से कि मैं सिर्फ एक चीज़ हील कर सकती हूँ, तो मैं डेफिनेटली लालच या लस्ट जिसे कहते हैं उसे हील करना चाहूँगी। So thank you Aparna, this was really interesting, काफ़ी मज़ा आया मुझे सुन के भी। तो I hope viewers को भी अच्छा लगा हो एंड मैंने आपके जस्टिस किया, मैंने आपके आंसर को जस्टिस किया हो, I hope so. So let me know in the comments below, okay. So moving on to the third question, how do you try to stay positive despite all the difficulties? So this is the question by Kuldeep Kumawat. So how do I stay positive? मुझे सबसे अच्छी लगी आपके क्वेश्चन में how do I try, thank you, क्योंकि कोई भी मुझे लगता है ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक पॉजिटिव नहीं रह पाता। मैं भी, मुझे लगता था कि मैं बहुत पॉजिटिव, ऑप्टिमिस्टिक हूँ, पॉजिटिव हूँ, लेकिन ये एक झूठ है, मुझे समझ में आ गया जैसे ये लॉकडाउन हुआ, जबकि हमें सबसे ज़्यादा पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है। I have been breaking down so much. Like first month was okay, second month was like okay, but अब तो यार जैसे हो रहा है कि I am breaking down every now and then. ऐसा लगता है कि कब मतलब निकले, कब बाहर जाए, बट बाहर नहीं जाना है, जो कि मैं 4 महीनों से बाहर नहीं गई हूँ, लेकिन it's very difficult to stay positive at this point of time. But yeah I like to keep myself busy and जब मैं ब्रेक डाउन हो रही हूँ, कभी कभी कंट्रोल नहीं होता तो let it be, मैं होने देती हूँ खुद को, लेकिन then again I move on. I don't stay in that zone very long. I get up and start doing anything. चाहे मैं कुकिंग करना चाहूँ तो कुकिंग करती हूँ, भूख बहुत लगती है तो मैं खाना खाती हूँ एंड कुछ भी खाते रहती हूँ। एंड उसके बाद मैं स्केच करती हूँ, जो कि मुझे रियली फील होता है कि स्केचिंग अगर मुझे पहले 1-2 मंथ्स जो सस्टेन करके रख सका है वो स्केचिंग, डूडलिंग, आर्ट है। सो बेसिकली मैं वो करने लग जाती हूँ। अगर वो नहीं होता तो पोइट्री करने लग जाती हूँ, पोइट्री नहीं होता तो I love to sing. Okay, this is a very good pro tip. अपने आप को लॉक करो और जब तुम बहुत ज़्यादा सैड हो ना, म्यूज़िक चलाओ बैकग्राउंड में और ख़ुद गाने लग जाओ। ये मैं करती हूँ। मैं बहुत गंदी सिंगर हूँ, लेकिन मैं कभी कभी ऐसा मुझे आता है कि मैं गाने लग जाती हूँ और जब मैं गाती हूँ गाती हूँ गाती हूँ।
हूँ तो बहुत शांत फील होता है। So I think I love doing this things. तो this are the 2-3 things जो करके मैं अपने आप को पॉजिटिव रखती हूँ। First, keep yourself busy, watch anything that you want to, like anything, okay, it can be anything. अपने आप को ये रेस्ट्रिक्ट मत करो कि अच्छा ये सीरियल है, ये मूवी है या ये कॉमेडी वीडियो है तो यही देखूंगा, ऐसा नहीं है। Watch anything that you want to, everything is a different thing. Her cheese अलग एक दूसरे से, जज मत करो, देखते रहो, मज़े करो, ठीक है। दूसरी चीज़ कुकिंग करो, it's really बहुत ही अच्छा फील होता है। थेरेपी इसलिए उसे बोल सकते हैं क्योंकि उसमें फोकस की बहुत ज़रूरत होती है। ऐसी चीज़ें करो I would say जिसमें आपका फोकस आपको लगाना पड़ता हो पूरी तरह से, तो उसमें क्या होता है आपके दिमाग में कुछ और चलता है ना तो वो गायब हो जाता है क्योंकि आप फुल्ली फोकस्ड हो जाते हो और आपको पता भी नहीं चलता। So I keep myself really into things that really requires my attention completely. Third thing would be I like to sing, dance, doodle, poetry, ये सब करने लग जाती हूँ। और अगर कुछ नहीं होती हूँ तो रो लेती हूँ। I mean अगर मुझे मैं बहुत बॉटल अप हो जाती हूँ किसी टाइम पे तो मैं रो लेती हूँ। I believe कि निकाल लो, ख़त्म करो, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा बॉटल अप हो जाते हो, आपको ज़रूरत होती है बर्स्ट आउट करने की, तो किसी और इंसान से रूडली बात करने से अच्छा है खुद ही रो लो, निकाल लो, शांत हो जाओ। बट हाँ, don't be in that zone, and उसके बाद फ्रेश अप हो और वापस अपने काम करने लग जाओ। So this is my way of keeping myself or trying to be positive despite all of this negativity. So let me know in the comment section if I did justice to your question. Now moving on to the fourth question, that is, why did you stop writing? This is from Sayyam Maheshwari. I did not stop writing. ये बहुत जन मुझे 2 साल के span of time में पूछ चुके हैं कि तुमने लिखना क्यों बंद कर दिया। ऐसा नहीं है, मैं लिखना बंद मैंने नहीं किया है। It's just that मैं पहले Instagram पे मेरा राइटिंग पेज हुआ करता था। मैं कितना फंबल करती हूँ ना, ओके। सो पहले मेरे Instagram पे राइटिंग पेज हुआ करता था जिसमें मैं लिखा करती थी, like 24/7 I used to be very occupied. उसके बाद जब मैंने सोचा कि अच्छा चलो अब let's do something better, क्योंकि वहाँ पे I really enjoyed my time being a full time writer. क्या होता है मुझे वो पता चला। एंड उसके बाद मैंने 10,000 मेरे फॉलोअर्स थे, which was very very a big time achievement for me. तो वहाँ से मैंने सोचा कि चलो मैं youtube पे आती हूँ। तो जब मैंने youtube स्टार्ट किया, दोनों ही चीज़ें I believe आपका full time attention deserve करते हैं और वो बहुत ही कंज्यूमिंग दोनों चीज़ें हैं। तो इस वजह से जब मैं youtube पे आ गई तो मैं लिख नहीं पा रही थी, at least 3 post a day नहीं कर पा रही थी। और उस टाइम पे लोगों को मेरे राइटअप्स अच्छे लगने लगी तो they were So they were really wanting more. तो यही वजह से मैं बैलेंस नहीं कर पाई थी। तो मैंने सोचा कि it was like वहाँ पे 10,000 फॉलोअर्स थे, I was enjoying it, people were enjoying it. तो मैंने सोचा कि इसको अभी इसी हसीन से मुकाम में छोड़ती हूँ ताकि मुझे बुरा भी नहीं लगे। And when I look back तो मेरे पास रिग्रेट्स ना हो कि मैंने एक बुरा फेज़ जिया, मैंने एक बुरा फेज़ देखा इस पेज के साथ, ऐसा कुछ नहीं था। सो मैंने इसे एक हसीन सा मोड़ दे के छोड़ दिया एंड फिर मैं youtube पे फोकस करने लगी। सो बेसिकली मैंने लिखना नहीं छोड़ा, उसके बाद मैंने बस लॉन्ग पोएम्स लिखने स्टार्ट किए और उस बीच में मैंने बहुत सारी कुछ चीज़ें की कि मेरे लिखना उधर पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। So answering to your question, I did not stop writing till today. और अब तो मैं खैर वापस अनएक्सप्रेस फीलिंग्स को चालू कर चुकी हूँ, क्योंकि मैंने देखा कि यार मैं उस पेज को टर्न भी नहीं कर सकती अपने youtube करियर के थ्रू, क्योंकि लोगों को सिर्फ उसमें उसकी राइटिंग्स ही पसंद है, they love reading unexpressed feelings, तो मैं उसको डिलीट भी नहीं कर पाई। सो I think अच्छा ही हुआ मैंने डिलीट नहीं हुआ, क्योंकि आज मैं फिर अनएक्सप्रेस फीलिंग में I have started writing and know about my writers, then this is the account that you need to follow, unexpressed feelings with a single S, okay? Alright, so I hope Saiyam I did justice to your question. Let me know in the comments below. Moving on to the fifth question, what are the personality traits you like in a person? Okay, this is a question by Aditya. So first of all, Aditya, thank you for your question. What are the personality traits that I love in a person? I mean, I don't know. I mean, okay. There are five, little जो मैंने थोड़ा बहुत सोचा कि मैं क्या बोलूँ आंसर में। तो it would be firstly very important, optimistic. I really like people who are very positive. Secondly, he should be a leader. He or she should be a leader. ये बहुत important है, मुझे ऐसा लगता है। I really don't, I don't like people जो lead नहीं लेना चाहते हो, it's like that. So I love people जिन्हें lead लेना पसंद हो, आगे आना पसंद हो, ऐसा confident basically. Thirdly, it would be people जो चीज़ों की value करते हो। I don't know how to put this in a word or in a particular word, but जब जो person चीज़ों की value करना जानता हो, ये personality trait होना ज़रूरी है। Being grateful, I can say about things. So ये एक personality trait है मुझे जो लोगों में मुझे बहुत पसंद है। Down to earth, yes, down to earth होना बहुत ज़रूरी है मेरे साथ कन्वर्सेशन करने के लिए, क्योंकि I really don't appreciate people जिनको इतना घमंड होता है ना, मतलब करा कुछ नहीं होता है, इतना घमंड होता है कि यार मैंने ये किया है वो किया है, तो I really don't like this kind of people. Fourth would be what, Honest, ये एक पर्सनालिटी ट्रेट है जो मुझे बहुत अट्रैक्ट करती है। Being honest, being blunt, this can be the fourth personality trait that I really love in a person. And fifthly, I think fun loving, full of life basically. So ये पांच चीज़ें मुझे किसी भी पर्सन में बहुत अट्रैक्ट करती है। अगर ये पांच चीज़ें उस एक पर्सन में हो तो I would really come forward and have a conversation, वरना तो tata bye bye, I am not gonna come to talk to you, ऐसा वाला हो जाता है। So I hope I did justice to your question, Aditya. Thank you for your question though. Okay, moving on to the sixth question. What to do when you are confused in life? So this is a question जो कि I was like interesting है, but I mean I am nobody to give advice on this. To your question, I guess जो मैं अपने experience से मैं बता सकती हूँ वो है कि when you're really confused in life ना, talk to someone. जिस चीज़ को लेके आप confused हो ना, उस इंसान को उसकी knowledge होनी चाहिए, experience होना चाहिए। So talk to someone who is really experienced as a person, be in life और be in that particular thing जिसको लेके आप confused हो रहे हो। Talk to them, talk your heart out, and शायद आपको वहाँ से आंसर मिल जाएगा। और अगर नहीं मिलेगा तो एक आइडिया तो मिल ही जाएगा कि okay what is happening with you, ठीक है। तो मुझे ये मैं बिलीव करती हूँ। तो जब भी मैं किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हूँ, बीइंग it career और be it anything, I talk to someone who is more experienced than me, so that मैं उनसे कुछ सीख सकूँ। और कभी कभी क्या होता है कि जब हम कंफ्यूज होते हैं तो हम अपने पेरेंट्स से जाके बात करते हैं, they might have all the experiences, but कभी कभी हमारे लिए वो जिस चीज़ को लेके हम कंफ्यूज है उनको उनमें एक्सपीरियंस नहीं हो। सो I think आपके आंसर को और कॉम्प्लिकेट करने से अच्छा है it's better go and talk to someone जो उस चीज़ को लेके एक्सपीरियंस्ड हो, जो आपको एक प्रॉपर एडवाइस दे सकते हैं। क्योंकि माँ बाप बहुत केयरिंग होते हैं, तो वो चाहते हैं कि बच्चे कैसे, मतलब बच्चे ज़्यादा स्ट्रगल ना करें, बच्चे ज़्यादा काम ना करें, वो बस सेफ रहे और हमारे पास रहे। तो कहीं ना कहीं वो कभी कभी बायस्ड हो जाता है। सो टॉक टू समवन जो आपको एक अनबायस्ड ओपिनियन या सजेशन दे सकता है। I would suggest that, क्योंकि मैंने ये अपने लाइफ में किया है। ओके, थोड़ा ज़्यादा ज्ञान हो गया। Okay, moving on to the last and seventh question, जो कि लास्ट क्वेश्चन है। So this is a question by Pankaj. Firstly मैं आपको बता दूं कि पंकज ने मुझे अराउंड 10 क्वेश्चंस दिए थे जो कि मैं आंसर नहीं कर सकती थी इस पूरे वीडियो में, काफ़ी लॉन्ग हो जाता video, but they were super super interesting. So Pankaj, thank you so much. But I picked up one question that I really wanted to answer, and this is the last question that I am gonna answering in this video. So why don't you start roasting video? Do you remember your first subscriber?
Firstly, Pankaj, roasting video, I am pretty sure कि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको रोस्टिंग वीडियो मुझसे नहीं देखने हैं। एंड मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत ही गंदा सेंस ऑफ ह्यूमर है मेरा, तो मैं रोस्ट करने जाऊंगी ना, जो बचे कुछ सब्सक्राइबर है ना वो तो आएंगे नहीं, और जब जो व्यूअर्स है वो मुझे मेरे घर पे चप्पलों से मारने आएंगे मुझे। तो roasting video is a big no for me. And <laughs> moving on to your question, second question, do you remember your first subscriber? I don't really remember who was my first subscriber, but I think it was from my family. So मेरा first subscriber, I'm very sure it was one of my family members. तो मुझे इतना पता है कि वो मेरे फैमिली से ही थे, बट अभी मुझे वो याद नहीं है कि सॉरी कि वो कौन थे। So I am really sorry, and your question actually got me into trouble. I hope it doesn't get me into trouble anymore, but I don't really remember. But yeah, so this were the 7 interesting questions that I answered in this video. आप मुझे बताना comment section में कि आपको वीडियो कैसी लगी, और आप सभी मुझे बताना कि मैंने क्या आपके questions को justify किया अपने answers के साथ। और अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे question answer वाले वीडियो और बनाऊँ तो I will be coming up with more fun ideas to interact with you guys. Let me know in the comments how do you like it. So इस वीडियो को Like कर देना, Share कर देना और Subscribe कर देना मेरे चैनल को। एंड ऑल्सो मेरे Instagram पे मेरे राइटिंग पेज को फॉलो कर सकते हो और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So I see you guys again with another video, another fun and interesting video जिसमें हम interaction कर सकें। मैं सोचूंगी इसके बारे में, और तब तक के लिए आप मेरे चैनल में बने रहिए और मुझे अपना प्यार बहुत सारा देते रहिए। Thank you so much and I see you again. Bye bye.